प्लेन के पीछे ये छोटा सा होल क्यों होता है? क्या इसके नहीं होने से प्लेन क्रैश हो जाएगा? दरसल ये होल प्लेन के सबसे छोटे इंजन से जुड़ा हुआ होता है, जो प्लेन के टेल के पास मौजूद होता है. ये छोटा सा इंजन प्लेन के फंक्शनिंग के लिए इतना important होता है कि ये plane के main engine को start करने के लिए initial power देता है साथ ही साथ cabin के electronics को तब तक power देता रहता है जब तक कि main engine gear में shift नहीं हो जाते और plane को संभाल नहीं लेते अब आपको पता हो गया होगा कि